जिस उत्सा के साथ भारत में निवेश करने लोग आना चाहते हैं, करना चाहते हैं, उसको देखते हुए भारत में तो निवेश बहुत बड़े रूप में आएगा, लेकिन महराश्ट्रा में भी निवेश आए, उसके लिए जो इको सिस्टम, जो सुविधाये खड़ी होनी चाहिए थी, वो जिस स्टेज गती से, यहां पे माने देवेंद्र फड़नविस जी के नित्रतों में चल रही थी, उसमें जो उत्साह आ रहा था लोगों का यहां पे निवेश करने का, उसको दुरभाग्य से, एक अर्चन आ गई, एक रोक लग गई, जिसके कारण एक दो और मैंने मेरे ओफिस से अभी अभी, वहां से हमारी फाइलों को खोल के, आज रवीवार है उसके बावजूद, फाइलों को खोल के देवेंद्र जी का पत्र निकल वाया, कि मैं आपके साथ साजा कर सकूँ, कि असलियत क्या है, मुझे याद है जब पी-म मित्रपार्क की गोशना की गई, तब हमने पूरे देश में सभी राज्यों को का आग्र किया, कि वो अपनी अपनी अप्लिकेशन भेजें, हमने मापदन बनाए और एक स्पर्दा, बड़ी पारदर्शिय स्पर्दा बनाई गई थी, कि देश का कोई भी राज्या, जो हजार एकर से अधिक जमीन बहुत ही सस्तेदर या मुफ्त में दे सके, उनको हम कंसिलर करेंगे, पी-एम मित्र पार्क के लिए, और बाकी जो उनकी सुविधाय मिलती है, उस सब को नजर रखते हुए, तै करेंगे कि यहाँ पे पार्क चलेगा या नहीं चलेगा, आपको जानके हिरानी होगी, कि 15 मार्च आकरी दिन थी, पी-एम मित्र पार्क की एप्लिकेशन आने के लिए, देश भर से अलग-अलग राज्यों की एप्लिकेशन आ रही थी, लेकिन महराष्टर की एप्लिकेशन हमारे पास पहुँच ही नहीं रही थी, हमें भी थोड़ा अश्यर हुआ, जो प्रदे प्रदेश के किसान, जो प्रदेश के महंती कामगारों ने इस प्रदेश को इतनी नहीं उचाईयों तक लेके गए, आज हमने देखा अभी-अभी 10 प्रतिशत देश का वस्त्र उद्योग का आउटपूट उत्पादन महराष्टरा से होता है, हमने देखा कि भारत का सबसे आश्टरा से जाता है, यहाँ पे बिजली है, पानी है, खास तोर पे अमरावती में कापूस का बहुत बड़ा उत्पादन होता है, यहाँ पोर्ट है, हाईवे, रोड, रेल्वे सबकी इंफ्रास्ट्रक्चर्चर्ज हैं, उसके बावजूद आकरी दिन आते आते यहाँ आप्लिकेशन ही नहीं आ रही थी, फिर मैंने जब देवेंद्र फट्नविस जी लीडर ऑफ दी ओपोजिशन थे, उनसे दर्क्वास की, तो उन्होंने यहाँ पे जब हल्ला मचाया, उन्होंने जब यहाँ पे डिमांड की कि महराश्ट्रा ने टेक्साइल पार्क के लिए अप्लाई करना चीए, तो आखरी शनों में, भायो बहनों, आखरी शनों में, लास्ट मॉमेंट पर, यह अप्लिकेशन महराश्ट्रा की केंद्र सरकार के पास पहुँची, अफ्कोर्स उसके बाद, फॉलो अप तो मुझे लगता है, देवेंद्र जी आप ही करते रहे, मुझे पत्र अभी-अभी मेरे डिपार्ट्मेंट ने निकाल के दिया, आपका 23 में 2022 का पत्र, रिगार्डिंग नीट फॉर टेक्साइल पार्क इन अमरावती एरिया ऑफ महराश्ट्रा, अंडर स्कीम ऑफ पी-एम मित्र, यह देवेंद्र फटनवेस ने लीडर ओफ ऑपोजिशन के नाते, मुझे पत्र लिखा, और डिमांड किया कि अमरावती में पार्क बनाया महरास्ट्रा की कैसे प्रात्मिक स्थान है, टेक्साइल के शेत्र में, चालिस टेक्साइल के खलस्टर है, चौदा टेक्साइल पार्क है, रिसर्च इंसिटूशन जैं, विजे टियाए, निफ्ट, बुल रिसर्च इंसिटूट यह सब का प्योरा देते हुए, उन्होंने प्रदान मंती जी के 5F के विजन के साथ जोड़ते वे काया है, considering this, there will be enough facilities available within the area to utilize the abundantly available raw materials. But if the factories that can utilize the raw material are located far away from the source of raw material, transportation of cotton from Vidarbha to the textile manufacturing areas adds up to the cost of manufacturing. यही तो है प्रदान मंती मोदी जी का विजन, 5F विजन क्या है? कि जहां raw material मिलता है, वहीं पे फार्म से फाइबर की तरफ जाए, फाइबर वहीं बनेगा और फैबरिक उदर ही होगा, तो स्वभाविक रूप से fashion तो मुंबई और महाराश्टा की अपने आपने देन है, पूरा विश्व मुंबई के तरफ fashion के लिए देखता है, मुंबई का port JNPT हो, मुंबई port trust हो, यह आज विश्वस्तरिया है, सबसे ज़्यादा निर्यात यहां से होता है, तो महाराश्टा तो एक ऐसा प्रदेश है, जहां farm भी है, fiber भी है, fabric भी है, fashion भी है, और foreign भी तक जाने की संभावनाएं भी है, उसके बाद, it is a natural choice for a PM मित्रपार्क, और इसलिए, इन्होंने का है, keeping all this in consideration, I had proposed a textile park near Amravati, when I was at the helm of the state, right since then, I have always been vociferous with the demand for such a textile park at every relevant forum. Now the time has arrived, and a textile park is the need of the hour. A location about 30 kilometers from Amravati is best suited for such a park as it has ample electricity, water availability, easily available land belonging to MIDC, there is no environmentally sensitive project in the vicinity, which will make it easier to get environmental clearance. Moreover, since the site is a brownfield one, with major infrastructure work already completed, project implementation in the shortest possible time will be possible if done under the umbrella of the PM मित्रपार्पार्थ. अब इससे ज्यादा समझदारी का क्या सबूत हो सकता है?